तो हमारे YouTube चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, पिछले पार्ट में हमने आपको बताया था पीएफओ के बारे में, आज हम आपको बताएंगे antenna switch के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने पिछला पार्ट नहीं देखा है और बाकी के पार्ट नहीं देखे हैं तो हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक हमने डाल दिए, वहाँ से आप देख सकते हो। देखिए antenna switch, ठीक है। तो दोस्तों antenna switch जो होता है वो पीएफओ के पास होता है। आज का पार्ट नंबर है ग्यारह, पार्ट नंबर है ग्यारह, ठीक है। ये दोस्तों पीएफओ के पास होता है। तो पिछले पार्ट में हमने आपको पीएफओ के बारे में बताया था। यह पीएफओ के पास होता है, ठीक है। पीसीबी में मैं आपको दिखाऊंगा नेटवर्क, और इसका कार्य जो है वो है नेटवर्क का, ठीक है दोस्तों। यह नेटवर्क का कार्य करता है, यह नेटवर्क का कार्य करता है। ऊपर से, और इसकी पहचान मैं बता देता हूं आपको। ऊपर से स्टील होता है, वह नीचे से प्लास्टिक का ये बना होता है, ठीक है। ऊपर से स्टील बॉडी और नीचे से प्लास्टिक, ठीक है दोस्तों। प्लास्टिक ऊपर से स्टील बॉडी, ठीक है दोस्तों। ये इसकी पहचान है।
देखिए पीसीबी में कैसा दिखता है। दोस्तों अब मैं पीसीबी में आपको दिखा रहा हूँ antenna switch. तो ये तैंतीस दस पुराना ओल्ड मॉडल की पीसीबी है, तैंतीस दस नोकिया की। तो यहाँ पे देखिए ये पीएफओ है, पीएफओ के पास यहाँ पे देख सकते हैं इसके ऊपर से स्टील बॉडी है और नीचे से आप देखेंगे तो ये प्लास्टिक का बना हुआ है, ठीक है। ये antenna switch है। अब इसका जो पीसीबी का इसका डायग्राम है उसमें भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए ये इसी पीसीबी का डायग्राम है, ये पीएफओ है और इसके पास ये antenna switch लगा हुआ है। तो ये हमेशा पीएफओ के पास रहता है और नेटवर्क का कार्य करता है। और अगर ये ख़राब होगा तो नेटवर्क की समस्या उत्पन्न होगी, जैसे कि नेटवर्क ना आना, नेटवर्क कम आना या अदर प्रॉब्लम कोई भी हो सकती हो सकती है नेटवर्क से रिलेटेड। दोस्तों अब हम दूसरे मोबाइल में दिखा रहे हैं, ये एक C D M A mobile है और इसके ऊपर इसमें आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये पी एफ ओ है और पी एफ ओ के बाद यहाँ पे दे रखा है, लेकिन इसकी बॉडी ऊपर से ब्लैक है, नीचे से प्लास्टिक की है, ऊपर से ब्लैक है, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह का ब्लैक बॉडी में भी आपको ये मिल सकता है, ठीक है। और पीसीबी में भी आपको मैं दिखा देता हूँ। अब देखिए दोस्तों मैं एक डायग्राम दिखा रहा हूँ नोकिया सोलह सौ सोलह मोबाइल का। यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे देखिए antenna switch यहाँ पे मिलेगा, यहाँ पे दे रखा है, देखिए ये वाला, ये antenna switch है। और इसके ख़राब होने पे दोस्तों नो नेटवर्क, सिग्नल वीक या फ्रीक्वेंसी बैंड प्रॉब्लम आ सकती है। तो ठीक है, ये नेटवर्क के लिए कार्य करता है और ये नेटवर्क आईसी के साथ ही लगा हुआ है। तो देखिए यहाँ पे ये नेटवर्क आईसी की है और यहाँ पे ये लगा हुआ है, ठीक है। और दोस्तों आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि ये पुराने मोबाइल में बहुत ज़्यादा होता है, जो नए मोबाइल आजकल आ रहे हैं उनमें बहुत कम देखने को ये मिलेंगे। तो दोस्तों एंड्रॉयड मोबाइल में बहुत कम देखने को आपको मिलेंगे या किसी मोबाइल में मिल भी सकता है, ये ज़रूरी भी नहीं है, ठीक है। तो ये नेटवर्क का कार्य करता है और इससे नेटवर्क, इससे इसका ख़राब होने से नेटवर्क से रिलेटेड प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। तो इसको बदल, इसकी कोई टेस्टिंग है नहीं, इसको बदल के ही देखा जा सकता है, ठीक है। और सेम मॉडल का निकाल के सेम मॉडल में ही लगाया जा सकता है, दूसरे किसी का नहीं चलेगा, ठीक है दोस्तों। अगर आप लोगों को हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक दीजिए। बाकी के पार्ट देखने के लिए हमारे, हमने जो प्लेलिस्ट बनाई है उसमें आप जा सकते हैं या हमारी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आप जा सकते हैं दोस्तों।
और आप सभी पार्ट हमारे देख सकते हैं। तो अगला पार्ट हमारे आ रहा है बीपीएफ यानी कि बैंड पास फिल्टर का। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर लिंक आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप उस पार्ट को देख सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक दीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए, कुछ पूछना चाहते हैं कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अगले पार्ट में। जय हिंद, जय भारत।